नमस्कारम एवरीवन। तो आज हम microbes in Human Welfare का Mind map पढ़ने जा रहे हैं। काफ़ी छोटा और सिंपल चैप्टर है ये, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा इसे ख़त्म करने में। और टोटल तीन ही पेज का Mind map है। पहला पेज ये है और बाकी के दो पेज हमारे ये हैं, ठीक है। तो इनको हम हटा देते हैं और पहला पेज पढ़ना शुरू करते हैं। इस चैप्टर में बेसिकली आपको ये बताया गया है कि कैसे जो microbes होते हैं, microbes मतलब माइक्रो ऑर्गेनिज्म जैसे वायरस, बैक्टीरिया, फंजाई, ये हमारे कैसे काम में आते हैं, किस तरीके से हम इनको यूज़ करते हैं, ठीक है। हाउस होल्ड प्रोडक्ट मतलब घर में कैसे यूज़ करते हैं, इंडस्ट्रीज़ में कैसे यूज़ करते हैं, यही हमें इस चैप्टर में पढ़ना है, ठीक। तो शुरू करते हैं इन हाउस होल्ड प्रोडक्ट, यानी घर में कैसे हम microbes को यूज़ करते हैं। तो मिल्क से कर्ड बनाने के लिए यानी दूध से दही बनाने के लिए हमें लैक्टोबैसिलस नाम का एक बैक्टीरिया चाहिए। इसी को लैक्टिक एसिड बैक्टीरिया या फिर लैब भी कहा जाता है, ठीक है। तो लैक्टोबैसिलस जो बैक्टीरिया है ये हमें दूध से दही बनाने के लिए चाहिए होता है। और जो दही होता है इसमें हाई विटामिन बी ट्वेल्व होता है, यानी विटामिन बी ट्वेल्व की मात्रा जो होती है ये ज़्यादा होती है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। फिर आते हैं दूसरे पे, बेकर सिस्ट। सैक्रोमाइसिस सेरेवाइसी नाम का एक यीस्ट होता है जिसे हम बेकर सिस्ट कहते हैं क्योंकि ये ब्रेड बनाने के लिए काम में आता है। अब इसी सैक्रोमाइसिस सेरेवाइसी को हम ब्रीवर सिस्ट भी कहते हैं क्योंकि ये अल्कोहल बनाने के काम में आता है, ठीक है। तो सैक्रोमाइसिस सेरेवाइसी जो होता है इसको हम बेकर सिस्ट भी कह सकते हैं और ब्रीवर सिस्ट कहते हैं। बेकर सिस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि ब्रेड बनाने के काम में आता है, ब्रीवर सिस्ट इसलिए कहते हैं क्योंकि अल्कोहल बनाने के काम में आता है या कह लीजिए शराब बना के, बनाने के काम में आता है, ठीक। फिर आते हैं स्विस चीज। स्विस चीज जो होता है इसमें लार्ज होल्स होते हैं, काफ़ी बड़े-बड़े छेद पाए जाते हैं सी ओ टू प्रोडक्शन की वजह से। और ये जो सी ओ टू प्रोड्यूस हुई है ये प्रोपियोनी बैक्टीरियम सरमानी नाम का एक बैक्टीरिया होता है जिसने ये कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस की है, ठीक है। अब कभी-कभी आपको एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रोपियोनी बैक्टीरियम बैक्टीरिया है, फंजाई है, वायरस है, क्या है, तो इसके नाम पे डायरेक्ट लिखा हुआ है बैक्टीरियम, तो ये तो बैक्टीरिया है, ये आपको कंफर्म होना चाहिए, ठीक है। तो जो स्विस चीज में ये लार्ज होल्स होते हैं ये प्रोपियोनी बैक्टीरियम सरमानी के कार्बन डाइऑक्साइड, ज़्यादा कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस करने के वजह से होते हैं, ठीक। अब आते हैं इंडस्ट्रीज़ में। इंडस्ट्रीज में पहला ब्रीवर सिस्ट या इसी को जो बेकर सिस्ट कहा जाता है, ये अच्छे से ध्यान रखिएगा कि सैक्रोमाइसिस सेरेवाइसी जो होता है इसको हम बेकर सिस्ट और ब्रीवर सिस्ट दोनों कहते हैं, ठीक है। तो ब्रीवर सिस्ट क्या होता है, सैक्रोमाइसिस सेरेवाइसी होता है टू प्रोड्यूस अल्कोहल, अल्कोहल बनाने के काम में आता है। अब जो है अल्कोहल जो है अलग अलग तरीके होती है, जैसे whisky, brandy, rum, wine, beer. जो डिस्टिलेशन करके प्रोड्यूस की जाती हैं वो है विस्की, ब्रांडी और रम, और जो बिना डिस्टिलेशन के प्रोड्यूस की जाती हैं वो वाइन और बियर हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में पूछा जाता है कि कौन सा डिस्टिलेशन से प्रोड्यूस होता है, कौन सा बिना डिस्टिलेशन के। तो विस्की, ब्रांडी, रम जो है डिस्टिलेशन के थ्रू प्रोड्यूस हो जाती हैं और बिना डिस्टिलेशन के वाइन और बियर प्रोड्यूस की जाती है। डिस्टिलेशन क्या होता है, बेसिकली हम एक लिक्विड लेते हैं, उसको बॉयल करते हैं, उसको उबालते हैं। जब किसी चीज़ को उबालेंगे तो उसमें वेपर बनेगा और जो वेपर होता है उसी को हम कैप्चर करते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस होती है डिस्टिलेशन की, छोटे क्लासेस में आपने पढ़ा होगा इसको।
अब आते हैं एंटीबायोटिक्स में। एग्जाम्पल है पेनिसिलिन, जो है पेनिसिलियम नोटेटम नाम का एक फंगस है जिससे हमें मिलती है। अब जो पेनिसिलिन है discovered by Alexander Fleming while he was working on staphylococci bacteria. तो स्टेफिलोकॉकी नाम का एक बैक्टीरिया है जिसपे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग काम कर रहे थे और उसी समय इन्होंने पेनिसिलिन का डिस्कवरी की थी। इन्होंने क्या देखा था कि पेनिसिलियम नोटेटम जहाँ जहाँ ये फंगस ग्रो कर रहा था वहाँ वहाँ स्टेफिलोकॉकी ग्रो नहीं कर पा रहा था, क्योंकि ये पेनिसिलियम जहाँ पे ग्रो कर रहा था अगर वहाँ पे स्टेफिलोकॉकी आप रखेंगे तो ये स्टेफिलोकॉकी को मार देगा, ठीक। तो इसी वजह से जहाँ पे पेनिसिलियम नोटेटम था वहाँ पे स्टेफ-, स्टेफिलोकॉकी जो है नहीं ग्रो कर पा रहा था। तो इसी वजह से अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने बताया कि ये जो पेनिसिलिन है या पेनिसिलियम नोटेटम है ये बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकता है, ठीक। तो ये एंटीबायोटिक्स में भी हमारे microbes काम में आते हैं। अब आते हैं केमिकल्स और एंजाइम। ये क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा इस पोर्शन से पूछे जाते हैं, तो ये पोर्शन आपको अच्छे से ध्यान रखना है। एसिटिक एसिड जो होता है ये एसिटोबैक्टर एसिटाई से प्रोड्यूस किया जाता है, जो कि एक बैक्टीरिया है। यहाँ पे कभी-कभी आपको पूछ लिया जाता है कि बैक्टीरिया है या फंगस है या यीस्ट है या क्या चीज़ है, ठीक है। तो इसी वजह से जहाँ बी लिखा है मैंने ये बैक्टीरिया है, जहाँ मैंने एफ लिखा है ये फंजाई है, ठीक है। तो एसिटिक एसिड एसिटोबैक्टर एसिटाई से प्रोड्यूस करते हैं, जिसको जो कि एक बैक्टीरिया है। सिट्रिक एसिड जो है एस्परजिलस नाइजर से प्रोड्यूस होता है, जो कि एक फंजाई है। ब्यूटाइलिक एसिड जो है क्लॉस्ट्रीडियम ब्यूटाइलिकम से प्रोड्यूस होता है, ये भी बैक्टीरिया है। और लैक्टिक एसिड जो है लैक्टोबैसिलस से प्रोड्यूस होता है, ये भी बैक्टीरिया है, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान होना चाहिए कौन सा बैक्टीरिया कौन सा फंजाई, और नाम आपको अच्छे से ध्यान होने चाहिए, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं इससे। और अभी दो तीन पॉइंट आगे हैं वो भी मैं बताऊंगा। इन दोनों से ज़्यादातर इस चैप्टर से क्वेश्चन आते हैं, तो उन्हीं दोनों पॉइंट से पूछे जाते हैं, ठीक। तो ये आपको पता होना चाहिए केमिकल्स और एंजाइम। तो अच्छा, कभी-कभी आप बताते हैं, मतलब कमेंट करते हैं कि ये जो साइंटिफिक नेम होते हैं इसको मुझे अंडरलाइन करना चाहिए, तो हाँ करना चाहिए, मैं कर भी दूंगा। एक्चुअली मैं नहीं करता हूँ क्योंकि, अ, मतलब इतनी ज़्यादा जगह नहीं मैं छोड़ता, तो इसी वजह से नहीं हो पाता है। तो मैं कर दूंगा अगर मुझे टाइम मिलेगा तो कर दूंगा, ठीक है। मुझे पता है मतलब अंडरलाइन करना चाहिए। तो ये हो गया हमारा पहला पेज। अब हम चलते हैं दूसरे पेज पे। आते हैं अपने दूसरे पेज पे, और यहाँ पे ये पोर्शन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। NEET में लगभग हर साल इस पोर्शन से क्वेश्चन आता है, तो ये आपको अच्छे से तैयार करना है। और यहाँ पे आपको तीन चीज़ें बताई गई हैं, स्ट्रेप्टोकाइनेस, साइक्लोस्पोरिन ए और स्टैटिन। स्ट्रेप्टोकाइनेस जो होता है ये स्ट्रेप्टोकॉकस नाम के बैक्टीरिया से मिलता है और ये क्लॉट बस्टर की तरह काम करता है। क्लॉट क्या होता है, जो हमारे बॉडी में खून के थक्के जम जाते हैं उन्हें को हम क्लॉट कहते हैं। तो ये क्लॉट को बस्ट कर देता है, यानी हटा देता है, ठीक है। दूसरा है साइक्लोस्पोरिन ए, जो कि ट्राइकोडर्मा पॉलीस्पोरम नाम के फंगस से मिलता है और ये इम्यूनोसप्रेसिव एजेंट है, मतलब हमारे इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर देता है, कमजोर कर देता है कह लीजिए, ठीक। फिर तीसरा स्टैटिन, जो कि मोनस्कस परपुरस नाम के ईस्ट से मिलता है और ये ब्लड कोलेस्ट्रॉल लोअरिंग एजेंट है, मतलब ब्लड के कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम कर देता है, ठीक है। तो ये तीन आपको अच्छे से याद होना चाहिए, क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं इस पर, किससे मिलता है और क्या करता है, यही दोनों क्वेश्चन आता है, ठीक है। अब एक मेरा छोटा सा क्वेश्चन है, आपको बताना है कि मान लीजिए एक इंसान है जिसकी किडनी ट्रांसप्लांट हुई है, तो किडनी ट्रांसप्लांट हुई है तो आप इन तीनों में से कौन सा आप उसको देंगे, ठीक। तो ये क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। फिर आते हैं आप बीओडी पे।
बीओडी का फुल फॉर्म होता है बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड, और बीओडी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है पॉल्यूशन के, मतलब जितना ज़्यादा बीओडी होगा उतना ज़्यादा पॉल्यूशन होगा। तो मान लीजिए आप दो कप वाटर ले लीजिए और जिस वाटर का बीओडी ज़्यादा होगा वो ज़्यादा पॉल्यूटेड वाटर होगा, ठीक। यमुना एक्शन प्लान और Ganga action plan by ministry of environment and forest M O E F. तो यमुना एक्शन प्लान और गंगा एक्शन प्लान जो था यमुना और गंगा नदी की सफाई के लिए मतलब चलाया गया था, और ये ministry of environment and forest के थ्रू चलाया गया था, एम ओ ई एफ इसका फुल मतलब शॉर्ट फॉर्म होता है, ठीक है। तो ये भी छोटी बातें हैं, ये भी आपको याद होनी चाहिए। अब आते हैं सीवेज ट्रीटमेंट पे। सीवेज ट्रीटमेंट दो पार्ट में होता है, प्राइमरी ट्रीटमेंट और सेकेंडरी ट्रीटमेंट। जो प्राइमरी ट्रीटमेंट होता है ये फिजिकल मेथड्स होते हैं इसमें, जैसे फिल्ट्रेशन, फिल्टर करना, सेडिमेंटेशन। सेडिमेंटेशन क्या होता है, जैसे आप गंदा पानी ला के रख दें एक बाल्टी में, तो धीमे धीमे जो गंदगी होती है वो ज़मीन पे बैठ जाती है, ज़मीन पे मतलब बाल्टी के नीचे बैठ जाती है, ठीक है। तो जो सेडिमेंटेशन होता है ये इस तरह का प्रोसेस होता है। गंदा पानी हमने रखा, जो बड़ी चीज़ें हैं जो भारी हैं वो नीचे आके बैठ जाएंगी और इसको हम कहेंगे प्राइमरी स्लज, ठीक है। अब जो ऐसी गंदगी है जो कि घुली रहती है, हमेशा घुली रहती है, वो बैठती नहीं है, और इसके अलावा जो पानी है वो यहाँ ऊपर रह जाएगा और इसको हम कहेंगे प्राइमरी एफ्लुएंट, ठीक है। तो हमने गंदा पानी लिया, उसको डाल दिया, जो बड़ी चीज़ें होंगी या फिर जो भारी चीज़ें होंगी वो नीचे आके बैठ जाती हैं, इसको प्राइमरी स्लज कहते हैं। और कुछ गंदगी जो होती है वो घुली रहती है हमेशा, वो ऐसा नहीं है कि टाइम के साथ वो भी बैठ जाएगी, वो हमेशा घुली रहेगी, तो वो और साथ में पानी यहाँ पे ऊपर रहेगा, ठीक है। तो अब प्राइमरी एफ्लुएंट जो होता है और प्राइमरी स्लज जो नीचे बैठ गया इसको हम प्राइमरी स्लज कहेंगे, जो ऊपर बचा ये प्राइमरी एफ्लुएंट है। अब हम क्या करेंगे, प्राइमरी एफ्लुएंट जो होता है इसको हम सेकेंडरी ट्रीटमेंट के लिए ले जाएंगे। और यहाँ पे जो सेकेंडरी ट्रीटमेंट होता है ये बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पे हम बेसिकली माइक्रोब का यूज़ करते हैं, ठीक है, माइक्रो ऑर्गेनिज्म का यूज़ करते हैं, तो इसको बायोलॉजिकल ट्रीटमेंट कहते हैं। अब जो प्राइमरी एफ्लुएंट था हमारा, इसको हम ले जाएंगे एरेशन टैंक में। ये बड़े बड़े टैंक्स होते हैं जिसे एरेशन टैंक कहा जाता है, और इस टैंक में हम लगातार एयर पंप करते हैं और एजिटेट करते हैं। एजिटेट मतलब मिक्स करते रहते हैं, ठीक है। अब जब एयर पंप की जाएगी और एजिटेट किया जाएगा तो उसमें फ्लॉक्स ग्रो करेंगे। फ्लॉक्स क्या होते हैं, फंजाई और बैक्टीरिया का एक मेस के तरह का स्ट्रक्चर होता है, एक जाल के तरह का स्ट्रक्चर होता है, ठीक है। आपको बड़ी बड़ी जाली दिखेगी जिसमें फंजाई और बैक्टीरिया बेसिकली रहते हैं। और ये जो फ्लॉक्स ग्रो करते हैं ये बेसिकली क्या करते हैं, इसी गंदगी को खा के ग्रो करते हैं। तो क्योंकि अब गंदगी ये जो बैक्टीरिया और फंजाई ये खा ले रहे हैं तो इसी वजह से बीओडी कम हो जाता है, ठीक है। पॉल्यूशन जो का लेवल जो है वो थोड़ा कम हो जाता है। तो जो फ्लॉक्स होते हैं रिड्यूस बीओडी यानी बायोकेमिकल ऑक्सीजन डिमांड जो है वो कम हो जाएगी। इसके बाद जो फ्लॉक्स होते हैं ये सेंड कर दिए जाते हैं सेटलिंग टैंक में, ठीक है। अब यहाँ पे जो सेटल्ड फ्लॉक्स होते हैं, सेटलिंग टैंक मतलब यही जो सेडिमेंटेशन बेसिकली हो रहा है, इसी तरह समझ लीजिए। जो सेटलिंग टैंक है यहाँ पे जो सेटल्ड फ्लॉक्स होते हैं, जो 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 फ्लॉक्स हैं वो जब बैठ जाते हैं तो इन, इसको हम एक्टिवेटेड स्लज कहते हैं, ठीक है। अब एक्टिवेटेड स्लज का small amount is used at inoculum, थोड़ा सा अमाउंट हम इनोकुलम की तरह यूज़ करते हैं। जैसे आप दही जब जमाते हैं तो दही जमाने के लिए पहले ही थोड़ी दही चाहिए होती है, थोड़ी सी दही चाहिए, उस थोड़ी दही को हम दूध में डाल देंगे तो दही बन जाएगी, ठीक है। तो जो थोड़ी दही पहले चाहिए होती है उसी को इनोकुलम कहते हैं हम, ठीक। तो ऐसे ही एक्टिवेटेड स्लज जो है इसका छोटा सा पार्ट हम ले लेते हैं इनोकुलम के रूप में और इसको वापस से एरेशन टैंक में डाल के हम फिर से फ्लॉक बना सकते हैं, ठीक। तो एक्टिवेटेड स्लज जो है इसका थोड़ा सा पार्ट जो है ये इनोकुलम के रूप में मतलब रख लिया जाता है। बाकी का पार्ट क्या है, pumped into anaerobic sludge digester. अब बड़े-बड़े टैंक होते हैं जिसे कहा जाता है एन एरोबिक स्लज डाइजेस्टर, और इसमें एन एरोबिक बैक्टीरिया होते हैं, मतलब जिन्हें, अ, ऑक्सीजन की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। तो, अ, जो बाकी का पार्ट होता है इसे pumped into anaerobic sludge digester, और इसमें जो, जो एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर हैं इसमें जब बैक्टीरिया वो काम करते हैं उसमें से C H four, H two S और कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन इस तरह की गैसेस निकलती हैं, और ये बेसिकली क्या होती है, बायोगैस होती है। और बायोगैस जो है फ्यूल के तरह की यूज़ की जाती है खाना बनाने के लिए, ठीक है, मतलब फ्यूल के तरह की, ये इन्फ्लेमेबल होती है, जल सकती है, तो फ्यूल के तरह हम इसको यूज़ कर सकते हैं। तो मीथेन, एच टू एस यानी हाइड्रोजन सल्फाइड और कार्बन डाइऑक्साइड हमें, अ, मिलती है एनारोबिक स्लज डाइजेस्टर के थ्रू, ठीक। तो ये सीवेज ट्रीटमेंट था हमारा जिसमें microbes जो हैं वो हमारी हेल्प कर रहे थे, ठीक है। तो ये हमारा दूसरा पेज हो गया, ये पार्ट कभी नहीं भूलेगा, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक। अब आते हैं आखिरी पेज पे। तो ये है हमारा आखिरी पेज और यहाँ सबसे पहले हमें पढ़ना है प्रोडक्शन ऑफ बायोगैस। मिथेनोजेंस जो होते हैं जैसे कि मिथेनोबैक्टीरियम, ये बायोगैस बना सकते हैं। Biogas plants in India were developed by, India में जो बायोगैस प्लांट थे वो आई ए आर आई और के वी आई सी द्वारा डेवलप किए गए थे। आई ए आर आई क्या होता है, Indian agriculture research institute, K V I C जो होता है Khadi and village industries commission, ठीक है। तो ये फुल फॉर्म आप याद रखिएगा, ये पूछे जा सकते हैं। अब आते हैं microbes as bio control agent, जैसे कि बैसिलस थुरिंजेंसिस यानी बीटी, आपने बीटी कॉटन पढ़ा था, जो बीटी होता है ये कैटरपिलर की पॉपुलेशन को कंट्रोल कर सकता है, ठीक है, कैटरपिलर को मार देता है। फिर आते हैं Trichoderma present in root of plants, ये प्लांट की रूट्स में प्रेजेंट होता है, कंट्रोल वेरियस पैथोजन, ये कई पैथोजन्स को कंट्रोल करता है। फिर है बैकुलोवायरस अट्रैक्ट आर्थ्रोपोड या फिर इंसेक्ट, जो बैकुलोवायरस होता है ये इंसेक्ट्स को अटैक करता है और आर्थ्रोपोड को, इंसेक्ट भी बेसिकली एक तरह के आर्थ्रोपोड होते हैं। और बैकुलोवायरस का एक जीनस होता है न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस, जो न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस होता है ये स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, मतलब ये किसी एक स्पीसीज को टारगेट करता है, ठीक है, उस स्पीसीज के अलावा ये किसी और को हार्म नहीं करेगा, ठीक। तो ये स्पीसीज स्पेसिफिक होता है, मतलब किसी एक स्पीसीज को ये टारगेट करता है, किसी एक स्पीसीज को मारता है। And narrow spectrum, narrow spectrum मतलब उसी स्पीसीज पे रहेगा ये और, और, और किसी को नहीं मारेगा, ठीक है। अब ये जो न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस होता है used in integrated pest management, ये इंटीग्रेटेड पेस्ट मैनेजमेंट में यूज होता है, इसको आईपीएम भी कहा जाता है। तो पेस्ट को कंट्रोल करने के लिए, मान लीजिए हमें किसी एक पेस्ट को कंट्रोल करना है, बाकी को कुछ नहीं करना है, तो इसको हम यूज़ कर सकते हैं न्यूक्लियोपॉलीहेड्रोवायरस को, ठीक। तो ये हो गया बायो कंट्रोल एजेंट। अब आखिरी पॉइंट है हमारा Microbes as bio fertilizer अब इसमें नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया आपको बताए गए हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये पोर्शन भी, ठीक है। तो नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया सिम्बायोटिक हो सकते हैं, मतलब किसी के साथ रह सकते हैं, फ्री लिविंग मतलब अकेले रह सकते हैं, और साइनोबैक्टीरिया हो सकते हैं। सिम्बायोटिक में आता है rhizobium in legume plants. Legume plants में राइजोबियम रहता है और फिर फंजाई है जो कि प्लांट्स के साथ रहता है माइकोराइजा बना के, ठीक है। तो माइकोराइजा जो होता है बेसिकली एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है प्लांट फंजाई और प्लांट के बीच में, ठीक। तो राइजोबियम याद रखिएगा लेग्यूम प्लांट्स के साथ, और फंजाई और प्लांट्स का जो सिम्बायोटिक रिलेशन होता है ये माइकोराइजा होता है। फिर आता है फ्री लिविंग, इसमें आता है एजोस्पाइरलम और एजोटोबैक्टर, ये दोनों फ्री लिविंग होते हैं और नाइट्रोजन फिक्सिंग करते हैं। फिर है साइनोबैक्टीरिया जिसमें एनाबिना नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया आता है, ठीक। तो एनाबिना नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया जो होता है ये तीनों साइनोबैक्टीरिया कैटेगरी में आते हैं। अब कैटेगरी वाइज आपको याद होना चाहिए, ठीक है, ये काम आएगा आपके। तो ये हो गया हमारा बायो फर्टिलाइजर। अब एक पॉइंट मैंने यहाँ पे लिखा है रॉकफोर्ट चीज़। NCERT ने सिर्फ रॉकफोर्ट चीज़ का नाम लिखा है, लेकिन आप थोड़ा सा याद रखिएगा कि ripened by growing of fungus on it. एक फंगस होता है जिसे कहते हैं पेनिसिलियम रॉकफोर्टी, और इस फंगस को इस चीज़ के ऊपर ग्रो किया जाता है और इस फंगस को इस चीज़ के ऊपर ग्रो करके इस चीज़ को पकाया जाता है। राइप मतलब होता है पकाना बेसिकली, ठीक है। तो याद रखिएगा इस फंगस को इस चीज़ के ऊपर ग्रो करके इसे पकाते हैं, ठीक। तो ये एक्चुअली काफ़ी पहले पूछा जा चुका है, तो इसी वजह से मैंने लिख दिया है। बाकी आपका मन हो, अगर ना मन हो तो ना याद रखिए, ठीक है। तो NCERT ने सिर्फ नाम ले लिया है कि रॉकफोर्ट चीज़ होता है, रॉकफोर्ट चीज़ और स्विस चीज़ होता है, इसमें छेद होते हैं कार्बन डाइऑक्साइड प्रोडक्शन की वजह से, ये तो मैंने आपको बता ही दिया था, ठीक है। तो ये हो गया आखिरी पॉइंट। तो यहीं पे हमारा Mind map ख़त्म होता है और ये हमारा, ठीक है, ये हमारा तीसरा पेज था, ये दूसरा पेज था और ये पहला पेज था। तो ठीक है, कमेंट करके बताइएगा कैसा लगा, और आपको PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, और कोई सजेशन होगा तो बता दीजिएगा, कोई रिक्वेस्ट होगी तो वो भी बता दीजिएगा, और कमेंट करके वो आंसर बताइएगा, मैंने जो क्वेश्चन बीच में पूछा है उसका आंसर जरूर बताइएगा, ठीक है। Thank you very much.